तो दोस्तों, China के तरफ से दावा किया जाता है कि चाइनीज navy दुनिया में सबसे अधिक मात्रा के जहाजों वाला navy है। इवन China का दावा ये भी है कि अमेरिकी navy के जहाजों के संख्या के तुलना में चाइनीज navy के पास अधिक संख्या के जहाज है। इवन अगर भारत के साथ China को कंपेयर किया जाए तो भारत की तुलना में China के पास कई अधिक संख्या का जहाज है। इवन न्यूक्लियर सबमरीन का संख्या भी भारत के मुकाबले में China के पास काफी अधिक है। पर क्या आप लोगों को पता है कि China के पास जितना भी न्यूक्लियर सबमरीन हो, न्यूक्लियर सबमरीनों के ताकत के मामले में China भारत या अमेरिका जैसे देशों को काउंटर नहीं कर सकता। इवन अमेरिका और भारत जैसे देशों के पास इतना ताकत है कि China के न्यूक्लियर पावर इन सबमरीनों को आसानी से रोका भी जा सके और आसानी से डिटेक्ट करके तबाह भी किया जा सके। और दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि ऐसा क्या कारण है जो China के न्यूक्लियर पावर सबमरीन भारत के या अमेरिका के न्यूक्लियर पावर सबमरीनों से कई अधिक कमजोर है। तो दोस्तों, डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कीजिए। तो दोस्तों, हाल ही में ऑस्ट्रेलिया के ऑस्ट्रेलिया नेशनल यूनिवर्सिटी के नेशनल सिक्योरिटी कॉलेज के तरफ से एक ग्लोबल स्टडी किया गया था जिसका title the future of under sea deterrence है। इस स्टडी में ये पाया गया कि दुनिया के कई सारे देशों के द्वारा अपने न्यूक्लियर सबमरीन के फोर्स को स्ट्रेंथन किया जा रहा है। और दोस्तों, ये ऐसा सबमरीन है जो बेसिकली न्यूक्लियर बैलिस्टिक मिसाइलों को कैरी कर सके। दोस्तों, 2016 में भारत द्वारा अपने बेड़े में पहला न्यूक्लियर पावर बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीनों को ऑपरेशनल किया गया था। और दोस्तों, ये सबमरीन था INS Arihant. INS Arihant Indian navy में शामिल होने के बाद जहां पे इंडिया के पास न्यूक्लियर ट्रायड आया तो वहीं पे इंडिया यूनाइटेड नेशन के सिक्योरिटी काउंसिल के पांच परमानेंट मेंबरों के अलावा पहला एक ऐसा देश बना जिसके पास nuclear power ballistic missile submarine हो। फिलहाल अगर देखा जाए तो इंडिया के पास डिक्लेयर्ड एक ही ऑपरेशनल परमाणु शक्ति संपूर्ण बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन है, जबकि दूसरा सबमरीन आईएनएस अरिघात इस साल Indian Navy में शामिल होगा। जबकि कई सारे रिपोर्टों में यह भी दावा किया जाता है कि सीक्रेटली इंडिया के द्वारा दूसरे सबमरीन को 2020 में ही अपने बेड़े में शामिल कर लिया गया है, लेकिन इसका बारे में जानकारी पब्लिक नहीं किया गया। रिपोर्टों के मुताबिक अरिहंत क्लास के ये जो पहला दो सबमरीन है ये 12 शॉर्ट रेंज के के फिफ्टीन बैलिस्टिक मिसाइलों को कैरी कर सकता है, जिसका रेंज 700 से 1000 किलोमीटर के दरमियान होगा। जबकि दूसरी तरफ इन्हीं सबमरीनों में इन 12 मिसाइलों के जगह में उन्हीं लॉन्च ट्यूबों में चार के फोर बैलिस्टिक मिसाइलों को भी लगाया जा सकेगा, जिसका रेंज 3000 से 3500 किलोमीटर है। और दोस्तों, Indian Navy के ये सबमरीन आसानी से China या पाकिस्तान दोनों देशों को ही थ्रेट करने के लिए काफी है। इवन दोस्तों, एक्सपर्टों का ये भी मानना है कि भारत के पास अमेरिका के जैसे ही परमाणु शक्ति संपूर्ण सबमरीनों को खुले समुद्र के अंदर तैनात करने का जियोग्राफिकल एडवांटेज है और इसके वजह से भारत आसानी से समुद्र के अंदर इन सबमरीनों को दुश्मन से छुपा के तैनात भी कर सकता है।
दूसरी तरफ़ भारत की तरफ़ से अपने पहले डिटरेंट पेट्रोलिंग के दरमियान भी ऐसा ऑलरेडी किया जा चुका है, जबकि एक्सपर्टों का ये भी मानना है कि ऐसे जियोग्राफिकल एडवांटेज होने के वजह से इंडिया आसानी से अपने इन सबमरीनों को दुश्मन के एंटी सबमरीन इंफ्रास्ट्रक्चर से दूर तैनात कर सकता है और दुश्मन के सबमरीनों को रोकने के लिए इंडिया को ज़्यादा एंटी सबमरीन या सबमरीन डिफेंस कैपेबिलिटी को डेवलप करने का आवश्यकता नहीं पड़ेगा। दूसरी तरफ़ अमेरिकी navy के परमाणु शक्ति संपूर्ण बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीनों को लेके ये भी रिपोर्ट है कि अमेरिका में फ़िलहाल सर्विस में इस्तेमाल किए जाने वाले ओहायो क्लास के एसएसबीएनओ को 2031 से रिटायर्ड करने का प्लान बनाया जा रहा है। इसीलिए 2022 के बजट में करीबन 5 बिलियन डॉलर के एक रिक्वायरमेंट को भी रखा गया। और दोस्तों, ये जो 5 बिलियन डॉलर के एलोकेशन है, इसका इस्तेमाल करते हुए अमेरिकी navy के लिए कोलंबिया क्लास के एसएसबीएन का निर्माण किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि ये जो कोलंबिया क्लास के सबमरीनों को लेकर चर्चा हो रहा है, ये अमेरिकी navy के सबसे महत्वपूर्ण प्रोजेक्टों में से एक है और अमेरिका अन्य प्रोजेक्टों का कुर्बानी देते हुए भी इस प्रोजेक्ट को आगे बढ़ाने का इरादा रखता है। अमेरिकी navy में इस्तेमाल होने वाले चौदह ओहायो क्लास के परमाणु शक्ति संपूर्ण बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीनों को रिटायर्ड करने के लिए अमेरिकी navy में बारह कोलंबिया क्लास के सबमरीनों को शामिल किया जाएगा। ऐसे में आप लोगों के मन में ये भी सवाल हो सकता है कि अगर चौदह सबमरीनों को सिर्फ़ बारह सबमरीनों के द्वारा रिप्लेस किया जाएगा तो ये अमेरिकी navy के एसएसबीएन कैपेबिलिटी को घटा देगा। पर दोस्तों, आपके जानकारी के लिए बता दूँ कि ये किसी भी तरीके से सबमरीन के कैपेबिलिटी को इसीलिए नहीं घटाएगा क्योंकि ओहायो क्लास के सबमरीन के तुलना में कोलंबिया क्लास के सबमरीनों के सर्विसेबिलिटी अधिक होगा। फ़िलहाल जो ओहायो क्लास के सबमरीन है, इसे बार बार रिफ्यूल करना पड़ता है। मतलब इसमें जो परमाणु ईंधन को इस्तेमाल किया जाता है, उसे बार बार बदलने का आवश्यकता होता है। पर अमेरिका के तरफ़ से एक ऐसा परमाणु रिएक्टर का निर्माण किया जा रहा है, जिससे कोलंबिया क्लास के सबमरीनों को अपने पूरा लाइफ स्पैन में ईंधन परिवर्तन करने का आवश्यकता ना पड़े। और इस कारण से 12 कोलंबिया क्लास सबमरीन अमेरिकी navy में होने के बावजूद अमेरिका एक साथ 10 ऐसे सबमरीनों को तैनात रख सकेगा। इवन अमेरिका के जो परमाणु शक्ति का कॉन्सेप्ट है, इसमें टोटल तीन पार्ट है, जिनमें लॉन्ग रेंज के इंटरकॉन्टिनेंटल बैलिस्टिक मिसाइल, लंबे दूरी तक मार करने वाले हैवी बॉम्बर और ये परमाणु शक्ति संपूर्ण बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीन, जिनमें परमाणु शक्ति संपूर्ण इन बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीनों को ही सबसे लॉन्ग सर्वाइवल हथियार के रूप में देखा जाता है, क्योंकि ये लंबे समय तक पानी के नीचे छुपा रह सकता है और दुश्मन के हमले से अपने आप को बचा सकता है। और सबमरीन के इन्हीं खासियतों के वजह से अमेरिका के द्वारा कोलंबिया क्लास के इन सबमरीनों को इतना महत्व दिया जा रहा है। दूसरी तरफ़ कुछ रिपोर्टों में China के सबमरीन कैपेबिलिटी के बारे में भी खुलासा किया गया है, जिनमें यह भी बताया गया है कि China के पास ऐसे छह परमाणु शक्ति संपूर्ण बैलिस्टिक मिसाइल कैरिंग सबमरीन है, जिसे जिन क्लास के सबमरीन कहा जाता है और ऐसे सबमरीनों में 12 जे एल टू मिसाइलों को तैनात किया जा सकता है, जिसका रेंज करीब करीब 7200 किलोमीटर है। और दोस्तों, ऐसे सबमरीन अमेरिका के किसी भी क्षेत्र के ऊपर China के द्वारा हमला करने में सक्षम है, चाहे वो अलास्का हो या फिर पैसिफिक ओशन के अंदर अमेरिका के बेसिस हो। पर एक्सपर्टों का ये भी कहना है कि China के पास छह सबमरीन होने के बावजूद जियोग्राफिकल डिसएडवांटेज है।
जो इन सबमरीनों के कैपेबिलिटी को घटा देता है। इवन इन सबमरीनों को दुश्मन के सामने एक्सपोज भी कर देता है। एक्सपर्टों का ये भी मानना है कि अमेरिका, ब्रिटेन, भारत, रशिया जैसे देशों के सबमरीनों के पास डायरेक्टली बड़े ओशनों के एसेस है मतलब इन सबमरीनों को बेसेस से डायरेक्टली समुद्र में तैनात किया जा सकता है, जबकि China के पास ऐसा जियोग्राफिकल एडवांटेज नहीं है, जो कि China के सबमरीनों का सबसे बड़ा कमज़ोरी होगा। और दोस्तों, China के जो कोस्टल रीजन है, ये टोटली शैलो वाटर वाला रीजन है, और इसी वजह से चाइनीज़ navy के सबमरीनों को गहरे समुद्र के अंदर जाके अपने आप को छुपाने के लिए या अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए, खास करके पैसिफिक ओशन के अंदर अपने आप को तैनात करने के लिए ऐसे शैलो वाटर रीजन से गुजरना पड़ेगा। और ये शैलो वाटर रीजन के अंदर चाइनीज़ navy के सबमरीनों को काफ़ी तेज गति से गुजरना पड़ेगा, नहीं तो इन सबमरीनों के डिटेक्ट हो जाने का संभावनाएँ हैं। दोस्तों, परमाणु शक्ति संपूर्ण ballistic missile submarine shallow water में काफ़ी कमज़ोर होता है। इवन इन सबमरीनों के पास अपने बचाव के लिए भी इतना उपकरण नहीं होता है कि ये दूसरे जहाजों से अपने आप को बचा सके। और अमेरिका के द्वारा और भारत के द्वारा जिस तरीके के एंटी सबमरीन वॉरफेयर कैपेबिलिटी को डेवलप किया जा रहा है, खास करके पी एट श्रेणी के एंटी सबमरीन वॉरफेयर एयरक्राफ्ट और एम एस सिक्सटी श्रेणी के एंटी सबमरीन वॉरफेयर हेलीकॉप्टर, ये आसानी से China के ऐसे जहाजों को शैलो वाटर में डिटेक्ट कर सकता है। दूसरी तरफ़ अगर बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीनों को देखा जाए तो ये बेसिकली गहरे पानी में ही छुपा रहता है और गहरे पानी से ही ऑपरेट होता है। और साउथ China सी के रीजन शैलो वाटर वाला होने के वजह से ही माना जा रहा है कि China की तरफ़ से इस रीजन को इतने तेज गति से और इतना ज़्यादा ऑफेंसिव तरीके से मिलिटराइज किया जा रहा है ताकि China इस क्षेत्र के अंदर दुश्मन के एंटी सबमरीन कैपेबिलिटी को घटा सके और इस क्षेत्र के अंदर अपने परमाणु शक्ति संपूर्ण बैलिस्टिक मिसाइल सबमरीनों को प्रोटेक्ट कर सके। और दोस्तों, इस डिसएडवांटेज के वजह से एक तरीके से China के पास अधिक मात्रा में जहाज़ होने के बावजूद या सबमरीन होने के बावजूद China का अंडर वाटर कैपेबिलिटी या अंडर सी डिटरेंस का क्षमता बाकी देशों के जैसे इतना ताकतवर नहीं है। इवन अगर देखा जाए तो आप ये भी मान सकते हैं कि China अपने बलपूर्वक या अपने इकोनॉमी के सहारा लेते हुए एक समय में ऐसे आगे भी बढ़ जाए जो China के बेड़े में छह के जगह में कई अधिक संख्या में ऐसे सबमरीन हो, लेकिन China अपने पैसा या बिल्डिंग कैपेबिलिटी को इस्तेमाल करके कभी भी अपने जियोग्राफिकल इस डिसएडवांटेज को दूर नहीं कर सकता और ये डिसएडवांटेज हमेशा China के navy के जहाजों के लिए एक खतरा बना हुआ रहेगा। दूसरी तरफ़ China द्वारा जिन कैपेबिलिटी का डेवलपमेंट किया जा रहा है उसे काउंटर करने के लिए अमेरिका भरपूर तैयारी कर चुका है, जिनमें अमेरिका के द्वारा साउथ China सी के नज़दीक अपने हथियारों के डिप्लॉयमेंट से लेके अपने एलाइज का गठन और जापान से लेके गुआम तक अपने navy के प्रेजेंस को बढ़ाया जा रहा है। दोस्तों, इवन अगर देखा जाए तो इस क्षेत्र में China का एकमात्र खतरा अमेरिका नहीं बल्कि हाल ही के हरकतों की वजह से China लगभग हर एक देश को अपना दुश्मन बना चुका है, चाहे वो जापान हो, ताइवान हो, भारत हो, वियतनाम हो या फिर साउथ China सी के अंदर बसने वाले अलग अलग देश हो। दोस्तों, इन देशों के वजह से भी China के लिए भविष्य में एक बड़ा खतरा बन सकता है, क्योंकि इन देशों का इस्तेमाल करते हुए अमेरिका या China के कोई भी अन्य शत्रु देश China के सबमरीनों की हरकतों के ऊपर आसानी से नज़र रख सकता है और आवश्यकता पड़ने पे या लड़ाई के समय में China के इन सबमरीनों को ध्वस्त भी कर सकता है। कुल मिला के China चाहे जितना भी अपने सबमरीन के फ्लीट को बड़ा कर ले, जियोग्राफिकल डिसएडवांटेज China को हमेशा भारत, अमेरिका, यूके जैसे देशों से पीछे रखेगा। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो उसे लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बना हुआ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि आप मेरा वीडियो देख पाए सबसे पहले। जय हिंद।